हम दोस्तों, मेरा नाम रवि अख्तर, आप देख रहे हैं मेरा चैनल NB Learning. हम कर रहे हैं ISMAIL ABID की book SI system, boiler engineering की बुक है और उसका हम कर रहे हैं चैप्टर STRESSES IN BOILER। हमारे पास आज सवाल है कि एक BOILER का डायमीटर 1.52 है और उसकी लेंथ 5 मीटर दी हुई है, BOILER shell की मोटाई 12 मिलीमीटर है और महफूज वर्किंग प्रेशर मालूम करो, यानी कि उसका हमने प्रेशर मालूम करना है, जबकि मुहीती जोड़ों की एफिशिएंसी मुहीती जोड़ों की एफिशिएंसी 44.4 है, लॉन्गिट्यूडनल जोड़ों की एफिशिएंसी 86.6 है, प्लेट की ताकत 42, 4220 किलोग्राम फी मुरब्बा सेंटीमीटर है और फैक्टर सेफ्टी जो है 5 है। तो हमने क्या करना है, मालूम करना है प्रेशर। डाटा की तरफ आ जाते हैं। उसने हमें जो जो डाटा दिया है वो हमने लिख लिया है। उसने डायमीटर दिया हुआ है, लेंथ दिया हुआ है, थिकनेस दी हुई है, एफिशिएंसी दी हुई है। एफिशिएंसी उसने हमें दो दी हुई है, एक लॉन्गिट्यूडनल एफिशिएंसी दी हुई है और दूसरी मुहीती जोड़ों की एफिशिएंसी दी हुई है। तमाम एफिशिएंसीज हमने लिख ली हैं और हम सोल्यूशन की तरफ आ जाते हैं। हमारे पास फार्मूला वही होंगे। आ, हमारे पास जो फार्मूला है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस के लिए P D F is equal to two S T E. यहाँ से हमने पी निकालना है तो पी के लिए हम इसको रीअरेंज कर लेंगे, ये हो जाएगा two S T E dividing by D F. तमाम की तमाम वैल्यूज़ दी हुई हैं, आराम से देख के उसको आप उसमें पुट कर सकते हैं और हमारे पास आंसर आ जाएगा बारह इशारिया ज़ीरो आठ सात के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमने निकालना है मुहीती स्ट्रेस। मुहीती स्ट्रेस में हमारा फार्मूला होता है P D F is equal to four S T E. तो अब हम क्या करेंगे, पी के लिए रीअरेंज कर लेंगे तो पी is equal to आ जाएगा two S T E over D F. तमाम वैल्यूज़ दी हुई हैं और हमारे पास आंसर आ जाएगा बारह इशारिया तीन तीन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये दो प्रेशर आ गए हैं, जो सबसे कम प्रेशर होगा हम उसको सिलेक्ट करेंगे तो हमारे पास हमारा जो आंसर होगा वो 12 के जी होगा दोनों प्रेशर में से। एक चीज़ और मैं बताता चलूँ कि उसने हमें दो एफिशिएंसीज दी हुई हैं, लॉन्गिट्यूडनल की एफिशिएंसी 86 है और जो दूसरी मुहीती जोड़ों की एफिशिएंसी है वो चौतालीस इशारिया दो है। तो जो मुहीती फार्मूला है P D F is equal to four S T, उसमें आप जो है मुहीत वाली मुहीती जोड़ों वाली एफिशिएंसी डालेंगे और जो लॉन्गिट्यूडनल का फार्मूला है P D F is equal to two S T, तो उसमें आप जो है दूसरी जो एफिशिएंसी उससे रिलेटेड दी होगी आप उसमें वो डालेंगे। बाकी ये है कि फार्मूले में जो हम इनिशियल यूज़ करते हैं ए बी सी डी, जैसे पी डी एफ मैंने लिखा हुआ है बड़े कैपिटल में P D F is equal to two S T E, आप इसको छोटे कैपिटल में लिखें बड़े लफ्ज़ों में लिखें वो मसला नहीं है। मसला ये होता है कि अगर आपने एक दफ़ा उसको बड़ा लिखा है तो फिर आपने पूरे सवाल में ही आपने वो बड़े यूज़ करने हैं। जैसे पी डी एफ मैंने बड़ा लिखा है तो मैं तमाम जगह पे बड़ा ही यूज़ कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि एक जगह पे आप बड़ा लिखें एक जगह पे आप छोटा लिखें तो उसमें आपके नंबर कट सकते हैं। ये था आज का हमारा सवाल, मिलते हैं अगले सवाल में।